I can be what the Bible says I can be Bible जो कहती है मैं बन सकता हूँ I can do what the Bible says I can do जो कुछ Bible कहती है मैं कर सकता हूँ And I can have what the Bible says I can have जो कुछ Bible में लिखा है मैं प्राप्त कर सकता हूँ I declare it मैं इसकी घोशना करता हूँ इस पर विश्वास करता हूँ और इसे स्वीकार करता हूँ ईशु के नाम में चेहरे में मुस्कान के साथ पडोसी से कहें तुम आशिशित होने के लिए ठहराए गए हो जब वचन के अनुसार चलते हो और जब हम यह समय मना रहे हैं बाइबल भविश्य के बारे में बहुत कुछ बताती है हमें सांतवना देने और आनंद के बारे में यह समय आनंद का कब हमें मिलेगा सच्चे विश्वासी किस प्रकार इस आनंद के समय को कैसे प्राप्त करेंगे प्रेरित पत्रस जैसे परमेश की सूसमाचार का परचार करता है प्रेरितों 3 के 19 और 20 में लिखा हुआ है यह वचन हमारे लिए आज बहुत ही मुख्य है इसलिए मन फिराओ और लौट आओ कि तुम्हारे पाप मिटाए जाएं जिससे प्रभु के सम्मुख से विशान्ती के दिन आएं और वह ईशु को भेजे जो तुम्हारे लिए पहले ही से मसीर ठहराया गया है जैसे भविश्वक्ता ने प्रचार किया मसी सही समय पर आया प्रएटों तीन के अठारा में परंतु जिन बातों को परमेश्वर ने सब भविश्वक्ताओं के मुख से पहले ही बता दिया था कि उसका मसी दुख उठाएगा उन्हें उसने इस रीती से पूरी की इसलिए पत्रस लोगों से कहता है मन फिर आने के लिए ताकि उनके पाप मिटाए जाए ताकि परमेश्वर विश्रान्ती के समय को भेजे उन्होंने जिसको कुरूस पर चड़ाया उसके द्वारा ही आशा प्राप्त हो सकती है आज यहां पर पास्टर डबी ने कहा था कि दस हजार धर्म यहां पर उपस्तित है और जिनको रेकॉर्ड नहीं किये हैं और दस हजार भी है कम से कम बीस हजार हो गए है और आप जरह सोच के देखें कि लोग परमेशर की किस प्रकार खोज कर रहे हैं और यहां हम विश्वासी हैं जो सचे परमेशर को जान गए हैं लेकिन हमें यहां पर गवाही बनना है उदाहरन बनना है तो यह विश्वानती के समय का मतलब क्या है और यह मन फिराने के साथ कैसे जुड़ा हुआ है और हम परिवर्तित हो जाते हैं और हमारे पाप मिटाए जाते हैं तो शारेक रूप से भी हम विश्वानती पा सकते हैं यह विश्वानती को हम ऐसा कह सकते हैं कि गर्मी की दिनों में ठंडा पानी और यरुशले में जब परचार किया गया लोग बहुत जल्दी बचनों को समझने लगे पुराने नियम में हम देखते हैं यहुदियों के अंदर ऐसी विचार धारा थी और वे लोग मसीहा का इंतजार कर रहे थे शारेक रूप से भी उनको विश्वानती आराम मिलता था जब वो आएगा आपको शारेक रूप से भी विश्राम मिलेगा यह जो भविश्य में पूरी होनी वाली बात है यह वचन में भी लिखा हुआ है पुदारन के लिए भजन सहिता में परमेश का राज्य हमें सच्चे आपका राज्य हमें सच्चे आनंद को प्राप्त करने में मदद करता है बजन सहिता 96 में 10 से 13 तक देखेंगे जाती जाती में कहो यहोवा राजा हुआ है और जगत ऐसा स्थिर है कि वह तलने का नहीं वह देश देश के लोगों का नयाए खराई से करेगा आकाश आनंद करे और प्रित्वी मगन हो समुद्र और उसमें की सब वस्तुएं गरज उठें Oh, let the heavens rejoice Let the fields be joyful and all that is in it Then all the trees of the wood will be rejoiced before the Lord And so, for He is coming, for He is coming to judge the earth He shall judge the whole, the world with righteousness and the people with His truth यह यहोवा के सामने हो, क्योंकि वह आने वाला है वह प्रित्वी का नयाए करने को आने वाला है वह धर्म से जगत का और सच्चाई से देश-देश के लोगों का नयाए करेगा So, He is going to come and bring rest and refreshment वह आएगा और विश्रांती और विश्राम लेकर आएगा Tell your neighbor next to you, rejoice अपने पडोसी से कहें, आनन्दित हो जाओ Isaiah 51, verse 3 says Yeshaya 51, verse 3 में लिखा है For the Lord will comfort Zion He will comfort all her waste place He will make a wilderness like Eden And her desert like the garden of the Lord Joy and gladness will be found in it Thanksgiving and the voice of melody Yehovah ने सियोन को शांती दी है उसने उसके सब खंडरों को शांती दी है वह उसके जंगल को अदन के समान और उसके निर्जल देश को Yehovah की वाटिका के समान बनाएगा उसमें हर्श और आनन्द और धनेवाद और भजन गाने का शब्द सुनाई पड़ेगा So Isaiah here begin to describe a refresh of becoming like the garden of Eden Yashaya यहां पर कहता है कि हम सब अदन के वाटिका के समान के स्थान में जाने वाले हैं Jeremiah portrays the time when Israel will have rest and quiet and no one shall make him afraid You follow what I'm talking about? I'm showing you in sequence So therefore do not fear Jeremiah 30 verse 10 Therefore do not fear my servant Jacob says the Lord nor be dismayed O Israel for behold I will save you from afar and your seed from the land of your captivity Jacob shall return have rest and be quiet and no one shall make him afraid Is liye hai mere daas Yaakub Tereliya Yahuwa ki ya wani hai Mat dar Hey Israel Wismith na ho क्योंकि मैं दूर देश से Tujhe aur tere vanush ko bandwaii ke dेश से चुडा ले आऊंगा तब Yaakub lot kar chayn और सुक से रहेगा और कोई उसको डराने ना पाएगा So here we are seeing all the times of refreshing coming Joel envision a fountain of life giving water flowing from the house of God In Joel 3 verse 18 and it will come to pass in the day that the mountain shall drip with new wine the hill shall flow with milk and all the brooks of Judah shall be flooded with water a fountain shall flow from the house of the Lord and the water the valley of Arkesias उस समय पहाडों से नया दाखमदू टपकने लगेगा और टीलों से दूद बहने लगेगा और यहुदा देश के सब नाले जल से भर जाएंगे और यहुदा के भवन में से एक सोता फूट निकलेगा जिससे शितीम के घाटी सीची जाएगी परमेशर के जन जितनों ने ये भविश्वानी की है इसके साथ ऐसा लगता है कि जो लोग मन फिर आएंगे उनको विश्रांती अभी इस समय मिलेगा भविश्य की विश्वानी ही नहीं जो आज मन फिरा करते हैं उन्हें विश्वानी प्राप्त होगी इसलिए पत्रस कहता है कि हर एक व्यक्ती को मन फिराना है ताकि वह विश्रांती को पा सके प्रेड़तों 3 और 19 में कहता है कि मन फिराओ ताकि तुमारे पाप जो है मिटाए जाएंगे इसलिए मसी के वच्चन को हमें समझ लेना है प्रेड़तों 3 के 22 में लिखा है जैसा कि मुसा ने कहा प्रभू परमेश्वर तुम्हारे भाईयों में से तुम्हारे लिए मुझ सा एक भविश्यवक्ता उठाएगा जो कुछ वह तुम से कहे उसकी सुनना यह मन फिराओ का जो संदेश है जब पत्रस ने प्रचार किया था वह जितना महतपून था आज भी वह उतना ही महतपून है हम उन लोगों से सीख कर आज आगे बढ़ते हैं उन दिनों में भी वह मुख्यतार आज भी है आज आज आप विश्रांती चाहते हैं प्रभू का तो आपको मन फिराना है आपको बदलना है क्योंकि नया समय काल आ रहा है आप चाहते हो नया समय आपके जीवन में उस नया समय को पाने के लिए पुरानी बातों को छोड़ दीजिए जो बाते आपको नीचे खीच रही हैं उसे आप जाने दो उन सारे बातों को आप में से हटा कर उसे फेक दे ताकि आप सुतंत्र हो जाएं और परमेश्र की विश्रांती को पा ले बले यह थोड़ा कठिन है विशेश करके जो लोग परमेश्र की अनुसार जीना चाहते हैं लेकिन यह भी जान लीजिए कि आपको मन में शान्ती भी मिलती है यहना अध्याय 16 और वचन 33 में लिशा है मैंने यह बाते तुमसे इसलिए कही है कि तुम्हे मुझ में शान्ती मिले संसार में तुम्हे क्लेश होता है परंतु धारस बांदो मैंने संसार को जीत लिया है अब यह शान्ती हमें किस प्रकार मिल सकती है जब हम पापों से मन फिराएंगे और बप्तिस्मा लेकर पवित्र आत्मा को स्विकार करें यह शान्ती हमें जरूर मिलेगी कथिन परिस्थतियों में भी पवित्र आत्मा और वचन हमें सांतवना देता है रोमियो पंदरा का चार जितने बातें पहले से लिखी गई वे हमारी ही शिक्षा के लिए लिखी गई है कि हम धीरज और पवित्र शास्त्र के प्रोथसाहन द्वारा आशा रखें जब हम पापों से मन फिराते हैं और बप्तिस्मा लेकर पवित्र आत्मा को पाते हैं यह समें बहुत मुख्या है कि पवित्र आत्मा आपके हद्रा के द्वार को कटटाता है आप यदे अपने पापों से मन नहीं फिराते हो और बप्तिस्मा नहीं लेते और पवित्र आत्मा को स्विकारनी करते तबहें आपको विष्वांती का समय मिलेगा भले हम कटन परस्तियों में से गुजरते हैं वचन और पवित्रात्मा की सांतवना की द्वारा रोमियों 15.4 में ऐसे ही लिखा हुआ है प्रेज तो 9.31 में लिखा है इस प्रकार सारे यहुदिया और गलील और सामरिया में कलीसिया को चैन मिला और उसकी उन्नती होती गई और वा प्रभु के भै और पवित्रात्मा की शांती में चलती और बढ़ती गई oh can you see that scripture down there comforted of the Holy Ghost and they multiply you need to depend on the Holy Spirit you need to be filled by the Holy Spirit you need to be infilled continuously by the Spirit of the Lord and here is one good example of repentance found in the Bible King David himself humbly prayed in which he asked for total forgiveness for his grievous sin you know maybe you think your sins cannot be forgiven हो सकता आप सोचे कि आपके पाप शमा नहीं होंगे but when King David finally realized of his terrible terribleness of his sin in committing adultery जब वो वेविचार का पाप करता है तो दावुद यह जान लेता कि वो गलत है और पश्चिताब करता है and a doubtry with Batshiba and her husband was murdered Batshiba के साथ वो पाप करके उसके पती का खून कर देता है उसने योजना बनाई थी इसको हम अपराद कहते है जब वो जान गया तो वो प्रार्थना करता है भजन सेहता 51 एक और दो में लिखा है Have mercy upon me O God according to your loving kindness according to the multitude of your tender mercy blot out my transgression wash me thoroughly from my iniquity and cleanse me from my sin So David sought the only solution that would bring him the inner peace and refreshing of being restored दावद जान गया था कि यदि वह मन फिराता है तभी वह पुनरस्थापित होगा और तभी उसके अंदर शांती आ सकती है ताकि उसके अंदर शांती आ सके परमेश के प्रेम के प्रती पुनरस्थापित हो जाना और उसे फिर से प्राप्त करके विश्रामती पाना यदि आपने भैंकर पाप किये हैं ऐसी गलती की अपराद किया है जो परमेश को प्रसन नहीं करता तो वापस आ जाईए मन फिराईए और परमेश से जुड़ जाईए ताकि आपको विश्रांती प्राप्त हो सके भजन सहिता 32 के एक में लिखा है क्या ही धन्य है वह जिसका अपराद शमा किया गया और जिसका पाप धांपा गया हो यदि हम मन फिराने के लिए तैयार हैं तो परमेश हमेश हमारे अपराद को शमा करने उसे दूर करने उसे ढापने के लिए मिटाने के लिए तैयार है परमेश के संतान आप सिंते हो ये बचार का जो पाप है और सारी बाते हैं परमेश कभी नहीं बदलता उसने यशया 43 में वचन 25 में कहा है मैं वही हूँ जो अपने नाम के निमित तेरे अपरादों को मिटा देता हूँ और तेरे पाप को स्मरन ना करूँगा यह परमेश का कहना है बचन सहिता 103 में 11 और 12 में कहता है जैसे आकाश पृत्वी के ऊपर उचा है वैसे ही उसकी करूणा उसके डरवईयों के उपर प्रबल है उद्याचल अस्ताचल से जितनी दूर है उसने हमारे अपरादों को हमसे उतनी ही दूर कर दिया है हम सब पाप करते हैं और केवल परमेश नहीं इसका हल हमें दिया है ताकि हम उसके साथ फिर से जुड़ जाएं आपको ईशु की आवश रकता है उसके बगएर परमेश आपको धार नहीं दे सकता लोग कई दिशा में जा रहे हैं परमेश की खोज में मैं कहता हूं कि ईशु के पास आईए और वा आपको स्वतंतर करेगा